बिहार में स्वास्थ्य हालात को लेकर तो पहले से राजनीतिक पारा चढ़ा हुआ था, तो वहीं केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah के डिजिटल रैली ने सूबे की सियासत में उबाल ला दिया और अब विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी दलों में भी तल्ख बयानबाजी का दौर तेज हो गया है। जी हां, JDU ने एक बार फिर विपक्षी दल आरजेडी और Congress को आड़े हाथों लेते हुए उनके शासनकाल का हिसाब मांगा है, जिसका विपक्ष ने भी जोरदार अंदाज में जवाब दिया है। बिहार में साल के आखिर में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक सरगर्मियां तेज हो गई हैं। एक तरफ रविवार को केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने वर्चुअल सभा करके बीजेपी का चुनावी शंखनाद किया, तो वहीं दूसरी तरफ आरजेडी ने गरीब अधिकार दिवस मनाया, जबकि सूबे के मुखिया नीतीश भी पार्टी कार्यकर्ताओं से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संवाद कर रहे हैं। ऐसे में तल्ख बयानबाजी होना तो लाजमी है ही। इस बीच JDU ने एक बार फिर विपक्षी दलों को घेरा है। बिहार सरकार में मंत्री नीरज कुमार ने कहा, JDU 15 साल का हिसाब देने को तैयार है, लेकिन इससे पहले Congress 55 साल और आरजेडी 15 साल का हिसाब जनता को दे। मंत्री ने कहा, विपक्ष के नेता अपने गांव और बूथ पर जाएं, फिर विकास देखें। उन्होंने कहा, Nitish Kumar के नेतृत्व में एक बार फिर एनडीए की वापसी होगी। 2019 के लोकसभा चुनाव की तरह इस बार फिर से विपक्ष का सुपड़ा साफ होगा। विपक्ष कौन सा चेहरा लेकर जनता के सामने जाएगा। इधर नीतीश के मंत्री विपक्ष से हिसाब मांग रहे थे, तो वहीं विपक्ष भी मैदान में आया और JDU को उसके ही अंदाज में करारा जवाब दिया और साथ ही बीजेपी को भी आड़े हाथ लिया। Congress प्रवक्ता राजेश राठौर ने कहा, एनडीए सरकार ने छह साल में ही लोगों को सड़कों पर ला दिया, साथ ही देश की अर्थव्यवस्था को चौपट कर दिया। राठौर ने कहा, Congress से हिसाब मांगने से पहले पीएम मोदी ने जो पचपन गड़बड़ियों का दोष सीएम Nitish Kumar पर लगाया था, उसका जवाब दे। उन्होंने कहा, बीजेपी के पास कोई चेहरा नहीं है और 2015 विधानसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी बनाम महागठबंधन था, जिसमें बीजेपी हार गई थी। जब नरेंद्र मोदी हार गए तो Nitish Kumar क्यों नहीं हार सकते? जनता ने मन बना लिया है कि इस बार महागठबंधन को जिताएंगे। अब जीत का दावा तो एनडीए और महागठबंधन दोनों की तरफ से किया जा रहा है, लेकिन बिहार की जनता के मन में क्या है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। DB live ki report.